दोस्तों आप सभी अनुपमत देखी रहे होंगे जिसमें हमें अनुच कपाडिया का किरदार निभाते हुए नजार आ रहे हैं मशूर अभिनेता गौरव खन्ना जिनकी वज़े से ये सीरियल काफी दिल्चस्प बनता जा रहा है और दर्शक भी इस सीरियल के फैन होते जा हैं लेकिन दोस्तों क्या आप जानते हैं कि सीरियल में सिंगल नजर आने वाले अभिनेता गौरव खन्ना रियल लाइफ में एक अमीर लड़की से शादी कर चुके हैं जिसके चलते ये एक आलिशान ससुराल के दामाद बन गए हैं इसलिए आज की हमारी इस वीडियो में ह हमारी वीडियो को लाइक करना ना भूलें अनुपमा सीरियल के फेमस अभिनेता गौरव खन्ना एक बहुत ही आलिशान घर के दामाद हैं और जिस लड़की से इन्होंने शादी की हैं वो कोई और नहीं बलकि टीवी इंडस्री की जानी मानी और खूपसूरत अभिनेतरी आकांशा चामूला है जिनके पिता मिस्टर चामूला पेशे से एक बिजनिसमैन है और आपको बता दे कि उन्होंने और उनके पिता मिस्टर चामूला ने मिलकर मुंबई में 6 करोड का एक आलिशान घर बनाया है जिसमें हर तरह की पसिलिटीज उपलग्ध हैं आपको बता ससुराल वालों ने महंगी पेंटिंग, वास और जूमर से सजाया हुआ है जो की देखने में बहुत ही प्यारा लगता है और वहीं आपको बता दें कि इनके ससुराल में हर चीज काफी जादा एक्सपेंसिव है चाहे वो फरनीचर हो या फिर घर की छोटी मोटी चीजें आपको बता दें कि इनके ससुराल में रहने वाले सभी लोग एक लगशूरियस लाइफस्टाइल जीते हैं जिसमें सब से पहले हमबात करते हैं इनकी पत्नी आकानशा के बारे में जो कि पेशे से एक एक्ट्रेस है इसलिए तो वह लाखों करोडों कमाती है और जाधातर वैसा अपनी लाइफ स्टाइल पर खर्च करती है जिसमें आपको बता दें कि वो अपनी एक ड्रेस पर कम से कम 10 से 12,000 खर्च करती है और वहीं उन्हें शूज में पराड़ा ब्रैंड काफी जादा पसंद है जिसके एक शूपेर की कीमत लगभग 20 से 30,000 की होती है साथ ही इन से स्रीज जिस पर वो रोजाना 2-3,000 खर्च कर देती है पतनी के बाद बात करें इनके बांकी ससुराल वालों की लाइफ स्टाइल के बारे में तो आपको बता दें कि इनके बांकी ससुराल वाले भी काफी लक्जूरियस लाइफ स्टाइल जीते हैं मगर उनकी जादा पिपस्तारी और रोल्स रोइस जैसी कार्ज हैं जो इनके सिसुराल वाले लोगों की आलिशान-जिन्दगी को और भी आलिशान बनाती है तो दोस्तों आपको दोस्तों आपकोमेटातून फिल्री충ुज आंपों को हमें किमुक्त भीमंंड़्राल इसम मदल्व में। झाल झाल